राज और पाठ के देवता भगवान शनि। भगवान शनि ग्रहों के सम्राट। बिना इनके कोई राजा नहीं बन सकता, कोई पदासीन नहीं हो सकता। तो आज मकर संक्रांति का दिन है। मेरे सारे मित्रों को मकर संक्रांति की बधाई। ओम नमः शिवाय। प्रधानमंत्री मोदी जी का और उनका हस्त और मस्तक थोड़ा सा नज़र डालेंगे और देखेंगे कि क्यों ये प्रधानमंत्री बने हैं, क्यों ये प्रधानमंत्री बने हैं। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। सबसे पहले मैं हथेली में शनि का पार्ट देखना चाहता हूँ। अब आप देखिए, मैं इसको लाल से बनाता हूँ। सारे पर्वत बिल्कुल उन्नत, इसमें से आज हम शनि की बात करेंगे। देखिए मछली बनी हुई है। सबसे पहले मैं ये देखना चाहता हूँ कि इनकी लक लाइन, देखिए इनकी लक लाइन यहाँ से चालू होती है। फ़ोटो क्लियर नहीं है, फ़ोटो थोड़ा सा दुर्लभ है। यहाँ से लक लाइन चालू हो रही है और इनकी माइंड लाइन में जाके समाहित हो जा रही है, ख़त्म हो जा रही है। साथ में एक तिल है, तिल बहुत सारे हैं, लाइन में रुकावट बहुत सारी है, मन का संघर्ष इनके जीवन में बहुत है। आज हम ये बात नहीं करेंगे, आज हम राजपाट की बात करेंगे। तो शनि के पर्वत पे लक तो ख़त्म हो रहा है, एक लक लाइन और यहाँ से निकलती है और ये भी यहाँ पे ख़त्म हो जा रही है। और फिर थोड़ा सा अगर आप पार्ट देखेंगे इनके मध्य आयु के बाद का, तो इनकी माइंड लाइन डिस्टर्ब है। यहाँ पे हम एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि जो गुजरात का उनका जो घटना थी उनके जीवन में, यहाँ उनके माइंड पे असर किया है। यहाँ थोड़ा अंदाज़ा लगा सकते हैं। यहाँ पैंतीस मानते हैं, यहाँ पचपन मानते हैं। देखिए प्रधानमंत्री यहाँ बन गए हैं, यहाँ पे मछली बनी है, प्यारी, बहुत प्यारी, स्टाइलिश, प्यारी ना बोले हम, स्टाइलिश, सुंदर। केवल मछली बनने से क्या प्रधानमंत्री बन गए? दोनों उंगली इनकी, दोनों उंगली बहुत अच्छी है और लगभग बराबर है, लगभग बराबर है। ये हम वीडियो में भी देख सकते हैं। अंगूठा वगैरह लोग सभी कहते हैं, लेकिन आज हम शनि पर्वत की ही बात करेंगे। अब शनि पर्वत पे जो सब तो चीज़ यहाँ माइंड में रुकावट है, लाइनें उतनी अच्छी नहीं है, लाइनें सब काली हैं, संघर्ष बहुत है, इन व्यक्ति के जीवन में संघर्ष बहुत है।
अब जो मुझे जो लगता है वो मुझे यहाँ मछली ठीक है, लेकिन एक मछली और भी बन रही है। ये देखिए, ये पर्वतों के पार जाने वाली मछली है, ये पीछे की तरफ बन रही है, मुंह नीचे है इसका। देखिए, ये जो मछली पर्वतों के पार चली जाए वो पता नहीं क्या दे देती है किसी को। और एक मछली सूर्य पर्वत पे बनी मछली, अगर तीन मछली और यहाँ पे इनकी लाइन मैं हरे से बना दूँ, ये डिस्टर्ब हो गई है आगे थोड़ा, लक लाइन डिस्टर्ब है। और इन तीनों मछलियों ने इनको, ये शनि की उंगली देखिए, शनि पर्वत की उंगली स्ट्रेट है और यहाँ पे पुष्ट है, विचारों में भी पुष्ट और शरीर से भी पुष्ट। तो ये मछलियों ने इनको, भगवान शनि ने इतनी सारी मछली और सूर्य भगवान की मछली। आगे देखते हैं इनके मस्तक पे आज ये शनि का क्षेत्र होते हैं। थोड़ा सा हम फोकस करें तो यहाँ पे देखिए तीन लाइन है। व्यक्ति के एक लाइन नहीं होती है और होती भी है तो कटपिट होती है। यही वो क्षेत्र है जहाँ पे हम रिसोर्स पता करते हैं किसी व्यक्ति की क्षमता की, वो जो हम सीधे शब्द में बोलें तो उसकी औकात, क्योंकि शनि भगवान ही हमें अपनी औकात आइडेंटिफाई कराते हैं। ग्रहों के सम्राट हैं। लाइनों पे डॉट्स बने हुए हैं, मतलब जो भी चीज़ मिलेगी संघर्ष से मिलेगी। तीन लाइन होना मतलब शनि भगवान मेहरबान। तो फ्लैग चिन्ह है, इसको छोड़ देता हूँ मैं। और शनि भगवान क्या देते हैं जब ब्लेस करते हैं तो लोहा लोहा लोहा। तो यदि ये प्रधानमंत्री हैं भारत के तो सारे रेलवे, जलयान, हवाई जहाज सबके मालिक हैं। शनि ने इनको इतना पावरफुल बनाया। अगर बाद वाले जीवन में देखें तो भी यहाँ लाइनें हैं, अच्छी लाइनें हैं। मैं दो देख पा रहा हूँ, लेकिन फ़ोटो क्लियर नहीं है। मस्तक उन्नत है, मस्तक बहुत अच्छा उन्नत है। और शनि का ये जो इलाका है पूरी, यहाँ कोई लाइन नहीं है, बिल्कुल चिकना है। तो शनि भगवान की मेहरबानी है यहाँ पे भी। इसके नीचे गुरु होते हैं जो बहुत फाइन, बहुत फाइन लाइन जा रही है। मैं बना भी रहा हूँ तो मैं मोटा बना पा रहा हूँ, लेकिन मैं अगर उसको और पतला कोशिश करूँ तो बिल्कुल यहाँ ये देखिए गुरु पर्वत पे, लेकिन कुछ डॉट हैं। ये जितने डॉट होते हैं, चाहे किसी भी तरीके से डॉट किसी भी तरीके के हों, चाहे वो चेचक के हों, चाहे वो चोट के हों, चाहे जन्म जन्मजात हो, सबका भुगतान जातक को करना पड़ता है। यहाँ पे तिल भी बता रहा है कि ज्ञान अर्जन में संघर्ष हुआ होगा। मंगल का पर्वत देखें, यहाँ मछली बनी हुई है। जी नहीं, मछली नहीं बनी है। यहाँ पे पूरा एक पर्वत बना हुआ है। ये देखिए, पूरा एक पर्वत बना है। ये तो मैं कह रहा हूँ कि ये तो कैलाश पर्वत जैसी आकृति है इसकी। ये तो मेरे को और चेक करना पड़ेगा और इनकी दूसरी फ़ोटोज़ में। यस, ये तो बिल्कुल, मैं थोड़ा सा इसको ड्रॉ करके बताता हूँ लाल कलर से। ये मुझे देखिए, ये मंगल, ये हम मंगल पर्वत मानते हैं। ये मैंने बना दिया, ये हम मंगल पर्वत मानते हैं अक्रॉस। ये हमारे इस तरफ अगर हम देख रहे हैं जो लेफ़्ट साइड, वो हमारा फर्स्ट हाफ होता है जीवन का, ये दूसरा होता है। तो उत्तरार्ध अगर देखना है तो हमें इस तरफ अपने राइट हैंड साइड देखिए, तो इधर मंगल बहुत चिकना है और अच्छा है, लेकिन यहाँ तो पर्वत बना हुआ है मंगल पे। ये तो इन्होंने सेनापति योग दे दिया है। अब आप देखिए कि मंगल पे जो चीज़ नहीं दिख रही थी, इनकी हथेली में देखिए मंगल। हम मंगल पे नज़र मारना थोड़ा रह गया था। ये देखिए मंगल कितना सुंदर बना है, मंगल कितना अच्छा उभार है। हम लोग भी कभी वीडियो बनाते समय जब ड्रॉ करते हैं तो मंगल में और शुक्र में हम लोग भी कभी-कभी गलती कर जाते हैं, लेकिन ये तो ऐसा बना है कि यहाँ पे हम वो देख सकते हैं कि एक्चुअल कैसा मंगल होना चाहिए। ये देखिए, ये पराक्रम देखिए, ये मंगल है और यहाँ मंगल है। यहाँ पर कैलाश पर्वत जैसी आकृति बनी हुई है, ये मंगल है, दोनों में मैच हो रहा है। शनि विशेष है यहाँ पे, तो शनि यहाँ पे तीन लाइन बनी हुई है जो जो लॉजिस्टिक देते हैं, लॉजिस्टिक, लोहा लोहा लोहा, आप लेते लेते थक जाओगे, वो इतना देंगे। अब अगर हम उसके थोड़ा सा नीचे, मैं इसको थोड़ा सा वाटर मार्क हटा दूँ, अगर उसके जस्ट नीचे मंगल के नीचे हम अगर बात करते हैं तो हमको यहाँ पे इस पर्वत पे हमको शुक्र की रेखा मिलती है। तो शुक्र को ऑलमोस्ट यहाँ पतंग बनी हुई है, देखिए मैं थोड़ा सा इसको ड्रॉ करूँ, यहाँ पे देखिए शुक्र पे इनको जो सुख मिलेगा वहाँ पे पतंग बनी हुई है। मैं थोड़ा ड्रॉ नहीं कर पा रहा हूँ। ये देखिए यहाँ पे पतंग बनी हुई है।
शुक्र, इसलिए शायद उड़ान खूब भरते हैं ये। चलिए करते रहें जीवन में भारत की सेवा करते रहें। देखिए शुक्र पर्वत पे पतंग है। अब ये पर्वत है बुध का, जो मैं लाल से बना रहा हूँ। बुध का, वैसे आज हम बुध की बात नहीं कर रहे थे, आज हम केवल शनि की बात करने आए थे, जो राजपाट देते हैं। बुध पे मित्रों, अगर किसी के किसी के मस्तक पे आप इस तरह की लाइनें देखें, ये बुध पर्वत है, इस तरह की लाइनें देखें तो सावधान हो जाए, क्योंकि वो बहुत ज्ञानी होता है, उसको तत्व का ज्ञान होता है, वो मर्मज्ञ होता है, वो रसज्ञ होता है, धर्मज्ञ होता है, बहुत सारी क्वालिटी होती है। तो बुध के पर्वत पे ये लकीर बनी हुई है, ये इनका सूर्य पर्वत है, ये इनका चंद्र पर्वत है। ये शनि है, शनि भगवान और मंगल जितना दे सकते हैं किसी मनुष्य को सब दे दिया है। यहाँ पर्वतनुमा आकृति है, नीले से बनाऊँ, ये पर्वतनुमा आकृति है और ये शनि भगवान बैठे हुए हैं। यहाँ पे तीन तीन लाइन, यहाँ पे भी मैं दो देख पा रहा हूँ, लेकिन तीसरी नहीं दिख रही है मुझे। और चलते चलते मित्रों एक चीज़ मैं बता दूँ, शनि विशेष है और मंगल विशेष है, इसीलिए ये भारत के प्रधानमंत्री बने हैं। लक लाइन कटी हुई है इनकी, लेकिन केवल मछली मछलियाँ इतनी बड़ी बड़ी बनी हैं अक्रॉस द पर्वत, इसीलिए जिस व्यक्ति के शनि स्ट्रांग होते हैं उसकी आँख, आँखों की जो पलकें होती हैं, मैं थोड़ा मोटे से बनाता हूँ, उसके आँखों की जो पलकें होती हैं वो पर्दा नुमा होती है, भारी होती है। शनि प्रधान जो व्यक्ति होता है, ये देखिए, यहाँ देखिए, ये उसकी पलकें गद्देदार और पर्दे नुमा होती है, मोटी होती है। ये भी अच्छे शनि की निशानी है और ये भी अच्छे शनि की निशानी है। मस्तक और हस्त, उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।